ACCA और USCMA, after graduation हमारी लिए कौन सा प्रोफेशन बेटर होकर देखिए, दोनों ही प्रोफेशन वर्ल्ड क्लास हैं, जहां ACCA एक Global Chartered Accountant का प्रोफेशन है, वहीं USCMA जो है, वो Global Management Accountant का प्रोफेशन है, तो अगर आपका इंटरेस्ट अदिटिंग, टेकसेशन, फाइनेशल रिपोर corporate finance है, तो आप USCMA को परस्यूब कर सकते हैं, USCMA केवल दो पीपर, वहीं अगर हम बात करें, ACCA की, तो ACCA में आपको knowledge level exempt हो गया, तो भी आपको 9 पीपर क्या करने पढ़ेंगे, देने पढ़ेंगे, तो अगर आप 3 साल after graduation दे सकते हैं, तो मैं सजेस्ट करूँगा, आप ACCA जा और sometime इस profession को बच्चे 6 months में भी पास कर सकते हैं, और इसमें भी काफी अच्छा placement आपको available होगा, हमारे YouTube channel पर आप जाके देख सकते हैं, कि हमारा USCMA का जो result है, वो more than 90% है, और अभी बहुत सारे student का placement हुआ है, तो USCMA भी एक global profession है, ये ultimately choice करती है candidate की, कि वो अपना career management accounting में बना चाहता है, ये public accounting, अब कई बार candidate पूछने सर, difficult कौन सा है, तो देखिए, जहाँ ACCA आप से 9 paper expect कर रहा है, वही CMA, USA केवल 2 paper, तो length को देखें, तो ACC की ज्यादा है, यहाँ 2 paper है, investment देखा जाए, ACC में ज्यादा लगेगा, USCMA में कम लगेगा, value जो है, दोनों की different है, लेकिन द started accountant और एक है आपका management accountant, तो अगर आप केवल multiple choice, question based, examination, और केवल दो छोटे से ऐजे पूछे जाते हैं, जल्दी भी pass करना चाहते हैं, तो USCMA आपके लिए better option हो सकता है, दोनों की ही ample opportunities इंडिया में है, लेकिन अगर एक 12th pass student होता, जो ACC अपने graduation के साथ में complete कर सकता है, लेकिन graduate student को मैं advise करूंगा कि वो USCMA को करें, जल्दी भी pass होंगे और उनका placement भी जल्दी होगा, so hope so ये video आपको पसंद आया होगा, if you really like the video, please like and subscribe the channel,